Hey foodies, welcome to Kiran's cuisine kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ चॉकलेट वॉलनट brownie. इसकी जो recipe है काफ़ी इजी है, मैं आपको परफेक्ट मेज़रमेंट्स बताने वाली हूँ ताकि आप भी जब ये brownie ट्राई करें तो एकदम परफेक्ट बने। तो चलिए हम जल्दी से recipe स्टार्ट करते हैं। तो इस recipe के लिए मैंने यहाँ पे डार्क चॉकलेट यूज़ किया है, ये डेढ़ सौ ग्राम है और इसको जब मैंने छोटा-छोटा कट करने के बाद मेज़र किया तो ये वन कप है। तो मेरा जो वन कप है वो ढाई सौ एम एल का है, तो उसके हिसाब से मैं सारे इंग्रेडिएंट्स आपको बताने वाली हूँ। तो तो चॉकलेट को कट करने के बाद एक बोल में डाल दे। उसके बाद एक आपको भगोना लेना है, उसमें आप पानी ले ले और ये जो चॉकलेट वाला बोल है उसके ऊपर इस तरह रख दे। पानी जो है वो बोल को टच नहीं होना चाहिए। तो इस भगोने को मैं रख देती हूँ गैस पे और गैस का फ्लेम मीडियम रखूँगी और इसे मेल्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि मैंने यहाँ पे मॉर्डे की डार्क चॉकलेट यूज़ की है। ये मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाती है। 400 ग्राम का पैकेट आता है हंड्रेड रुपीज़ या एटी रुपीज़ का। और अगर आपको नहीं मिलती है तो आप अमूल की डार्क चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्क्वायर टिन यूज़ किया है। मैं इसमें जो है brownie बेक करने वाली हूँ। आप brownie जिसमें भी बेक कर रहे हैं उसको आप पहले से ही इस तरह रेडी कर ले। नीचे आप बटर पेपर या फिर पार्चमेंट पेपर लगा दे। पेपर लगाने से ये होता है कि जब केक या फिर brownie बन जाता है तो वो बहुत ही ईजीली डीमोल्ड हो जाता है और केक या फिर brownie जो है वो टूटता नहीं है। तो बटर पेपर ज़रूर यूज़ करें। तो ये देखिए हमारी जो चॉकलेट है वो मेल्ट हो चुकी है ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट। तो अब मैं इसमें मिला रही हूँ अमूल बटर। हंड्रेड ग्राम का जो पैकेट आता है अमूल बटर का, मैंने वही यूज़ किया है। ये सॉल्टेड बटर है, आप चाहे तो अनसॉल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं आपको कप्स में बताऊं तो ये हाफ कप बटर है। अगर आप मेरे से पूछेंगे कि इसके अंदर ऑयल या फिर घी यूज़ कर सकते हैं तो नहीं, brownie बनाते समय आपको बटर ही यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो चॉकलेट है वो बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है, बट ये काफ़ी अभी गर्म है तो हम इससे brownie आगे नहीं बना सकते। तो इसे हम पहले ठंडा करेंगे, मीन्स ये जब रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी उसके बाद हम हमारा brownie का जो बैटर है वो बनाना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारा चॉकलेट जो है ठंडा होता है, मैंने यहाँ पे एक बोल ले लिया है और कोई भी तरह की आप छन्नी ले लें, उसके अंदर आप डाल दें एक कप मैदा, रिफाइंड फ्लावर। आप मैदे की जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ one fourth cup cocoa powder. ये अनस्वीटेंड कोको पाउडर है। उसके साथ मैंने लिया है यहाँ पे half teaspoon baking powder. Baking powder या बेकिंग सोडा जब आप यूज़ करते हैं केक या brownie में, मेक श्योर कि वो बहुत ही अच्छे कंपनी का हो। तो इसे छानना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये सब चीज़ों को आपको छान के ही लेना है। इस recipe में अगर आप शुगर पाउडर यूज़ करते हैं इसे मीठा करने के लिए, तो फिर इसी समय आप जो है मैदे के साथ शुगर पाउडर को डालें और उसे भी छान लें। तो सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स छानने के बाद इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर ले।
तो इसे हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चॉकलेट और बटर का मिक्सचर। चॉकलेट और बटर का मिक्सचर डालते समय ये बात का ध्यान रखिएगा कि ये ठंडा होना चाहिए, मतलब रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, गर्म ना हो। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कंडेंस्ड मिल्क। मैंने यहाँ पे अमूल का मिठाई मेड यूज़ किया है। ये 200 ग्राम का टिन है। अगर मैं आपको कप में बताऊँ तो ये हाफ कप है। मैंने यहाँ पे कंडेंस्ड मिल्क यूज़ किया है क्योंकि brownie में कंडेंस्ड मिल्क का जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। अगर आप शुगर पाउडर यूज़ करना चाहते हैं तो मैंने आपको बता दिया है कि आपको शुगर पाउडर कब ऐड करना है। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर ले। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दूध। तो मैंने यहाँ पे वन थर्ड कप दूध लिया है, मतलब फाइव टेबल स्पून दूध है। और मैंने चॉकलेट वाले बोल में ही डाल दिया, हल्का सा गुनगुना सा दूध है ताकि जो चॉकलेट लगी हुई है बोल में वो अच्छे से मिक्स हो जाए दूध के साथ और चॉकलेट जो है बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। तो इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे कट एंड फोल्ड मेथड में। अगर आप शुगर पाउडर यूज़ करते हैं कंडेंस्ड मिल्क की जगह तो आपको three fourth cup sugar powder use करना है। और ये देखिए हमारा जो chocolate brownie का बैटर है वो रेडी है। brownie का जो बैटर रहता है वो थिक रहेगा कंपेयर टू केक के बैटर से। तो मेक श्योर कि आपका जो ये brownie का बैटर है वो इतना थिक रहे, एकदम रनिंग कंसिस्टेंसी में नहीं हो, नहीं तो वो brownie कम बनेगी और केक ज़्यादा बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस बैटर को जो है केक टिन में शिफ्ट कर दिया है। तो इसीलिए आप भी जो है केक टिन पहले से प्रिपेयर करके रखें क्योंकि बैटर बनने के बाद इसे हमें रखना नहीं है और इमीडिएटली बेक करना है। तो मैंने बोल को बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया है। बैटर डालने के बाद आप हल्के हाथों से तीन से चार बार देखिए इस तरह टैप कर ले ताकि जो बैटर है वो पूरे टिन में अच्छे से फैल जाए। तो अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ वॉलनट्स। तो यहाँ पे मैंने वॉलनट्स को ड्राई रोस्ट कर लिया है। ड्राई रोस्ट करके लगाते हैं वॉलनट्स तो बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास वॉलनट्स नहीं है तो यहाँ पे आप आमंड्स भी यूज़ कर सकते हैं, उसे भी आप ड्राई रोस्ट करके ही डालें। मैं यहाँ पे वॉलनट्स को सिर्फ ऊपर से डाल रही हूँ, आप चाहे तो बैटर के अंदर भी डाल सकते हैं। अगर आप वॉलनट्स को brownie के अंदर डालना चाहते हैं तो सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को छाना था, उसके बाद आप वॉलनट्स के टुकड़े डाल दें और फिर सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स के साथ इसे मिक्स कर लें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी जो brownie है वो रेडी है। जल्दी से इसे बेक होने के लिए रख देते हैं। तो आज इसे मैं कढ़ाई में बना रही हूँ, इसलिए मैंने कढ़ाई को 10 मिनट पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, कढ़ाई को आपको प्री हीट करना ज़रूरी है। तो नीचे मैंने इस तरह का रिंग और स्टैंड लगाया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्टील की कटोरी या फिर कोई एक प्लेट रख दे, उसके ऊपर आप ये जो केक टिन है वो रखें। इसे बेक करते समय आपको गैस का जो फ्लेम है स्लो से थोड़ा सा ऊपर रखना है। तो जल्दी से कढ़ाई को फिर से हम ढक देते हैं और हमारी brownie को बेक होने देते हैं। 25 टू 30 मिनट्स के लिए आपको इसे बिल्कुल भी खोल के नहीं देखना है, नहीं तो brownie जो है अच्छी नहीं बनेगी।
तो आफ्टर 45 मिनट्स एक बार हम जो है brownie चेक कर लेते हैं ये बेक हुई है या नहीं। तो ये देखिए इस तरह स्टिक जो है आपको डाल के देखनी है, तो बीच में ही आपको डालना है स्टिक। तो ये स्टिक पे बिल्कुल नहीं चिपक रहा है, मीन्स ये बिल्कुल रेडी है। बट ये काफ़ी गर्म है, तो इस केक टिन को आप बाहर निकालें और इसे ढक दे कपड़े से, और अभी इसको हम बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। जब brownie रूम टेम्परेचर पे आ जाती है, ठंडी हो जाती है, तब उसके बाद आपको इसे डीमोल्ड करना है। और कपड़े से ढकना इसे ज़रूरी है, नहीं तो ऊपर से जो brownie है वो सूख जाएगी। तो ये देखिए बटर पेपर की वजह से जो brownie है बहुत ही ईजिली मोल्ड से अलग हो जाती है। तो साइड से बटर पेपर जो है वो निकाल लेते हैं और उसको पलट के पीछे से भी बटर पेपर हटा देते हैं। तो अब जल्दी से brownie को कट करके भी देख लेते हैं कि जो brownie है वो कैसी बनी है। फ्रेंड्स, केक या फिर brownie जब भी आप बेक करते हैं तो बेकिंग टाइम जो है इधर उधर हो सकता है। मेरा 45 मिनट्स लगा है, माइट आपका 40 मिनट्स में ही हो जाए। डिपेंड करता है कि आपने उसे किस बर्तन में बेक किया है। गैस का फ्लेम भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। फ्रेंड्स, brownie और केक में बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहता है। केक जो है काफ़ी सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनता है, स्पॉन्जी बनता है, बट brownie जो है थोड़ी सी फजी रहती है, थोड़ी सी केक टाइप रहती है। तो ये देखिए, अब मैं आपको इस तरह प्रेस करके नहीं <laughs> बताने वाली कि ये देखिए कितनी सॉफ्ट है, कितनी स्पॉन्जी है, बिल्कुल भी वैसा टेक्सचर नहीं होता है brownie का। ये जो brownie है इसे आप इजीली फोर टू फाइव डेज़ के लिए एयरटाइट कंटेनर में बाहर ही स्टोर कर सकते हैं, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। तो एक पीस में जो है आपको तोड़ के दिखाती हूँ। इवन आप इसे ट्रैवलिंग के टाइम पे भी लेके जा सकते हैं। recipe अगर अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं मुझे। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you.